नमस्कार, आप देख रहे हैं FilmiBeat और मैं हूं आपके साथ रेनू माथुर। Nora Fatehi को गलत तरीके से टच करने के मामले पर कोरियोग्राफर Terence Lewis ने सफाई दी है। कोरियोग्राफर और reality show India's best dancer के जज Terence Lewis का एक वीडियो विवादों का कारण बन गया। इसमें वो शो की को जज Nora Fatehi के बैक पोर्शन पर टच करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस वीडियो को शेयर कर लोगों ने टेरेंस की जमकर खिंचाई की। हालांकि इस मामले पर नोरा ने टेरेंस का सपोर्ट किया और बताया कि ये फोटोशॉप किया हुआ वीडियो है। अब इस पूरे मामले पर टेरेंस ने भी अपना पक्ष रखा है। टेरेंस ने कहानी के जरिए अपनी बात रखी है। टेरेंस ने लिखा है कि एक बार जैन धर्म गुरु हिमालय में अपने शिष्यों के साथ अपने मठ वापस जा रहे थे। मठ के रास्ते में उन्हें तेज बहती गंगा नदी को पार करना था। नदी के किनारे पर एक लड़की बहुत चिंता में बैठी थी। लड़की का घर नदी पार करते ही था। वो खुद से ही नदी पार करने में काफी डर रही थी, इसलिए उसने धर्मगुरु से नदी पार करने में मदद मांगी। आगे टेरेंस ने लिखा कि इसके जवाब में गुरु ने हाँ कहा और लड़की को अपनी गोद में उठाकर नदी पार करवाई। जैन मास्टर ने नदी पार करते ही लड़की को आराम से उतारा और लड़की उन्हें धन्यवाद बोलकर अपने घर चली गई। बाकी शिष्य इस बात को देखकर एकदम सकपका गए। उनमें से एक काफी चिंतित लग रहा था। आगे कहानी में दो घंटे की कठिन यात्रा के बाद साधु और उनके शिष्य अपने मठ आए। छोटा शिष्य अभी भी सोच रहा था कि आगे देखकर गुरु ने उससे पूछा कि शिष्य ने आगे क्या कहा। शिष्य ने कहा कि मास्टर जी, हमने किसी भी महिला को ना छूने की कसम खाई थी, लेकिन आपने तो उस महिला को गोद में उठा लिया। आपने हमें महिला के बारे में सोचने से मना किया और आपने उसे छू लिया। इस बात पर जैन मास्टर ने कहा कि मैं उसे नदी पार करवा कर वहीं दूसरी ओर छोड़ आया था, तुम अभी भी उसे साथ लेकर आए हो। शो की सबसे सहज गौरवशाली जज बनने और मुझ पर विश्वास जताने के लिए धन्यवाद Nora Fatehi. इस पोस्ट के साथ टेरेंस ने एक फोटो भी शेयर की है जिसमें उन्होंने Nora Fatehi को गोद में उठाया हुआ है। जी हाँ दोस्तों, टेरेंस ने पूरे मामले पर अपनी सफाई दी है। ये छोटी सी कहानी सुनाकर इसके साथ ही उन्होंने Nora Fatehi को thank you भी बोला है इस मुश्किल घड़ी में उनका साथ देने के लिए। बॉलीवुड से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए FilmiBeat.